ईवी कार्स का क्रेज़ जैसे जैसे बढ़ता जा रहा है, वैसे ही लोग पेट्रोल और डीजल कार्स को ख़रीदना अवॉइड कर रहे हैं। लेकिन पर ऐसा नहीं है कि पेट्रोल कार्स एकदम से बंद हो जाएंगी, पर अब जैसे जैसे पेट्रोल के प्राइसेस भी बढ़ रहे हैं तो एक पेट्रोल कार को डेली रन में यूज़ करना काफ़ी कॉस्टली पड़ता है। और अगर आप न्यूज़ से थोड़ा सा अपडेट रहते हैं तो आपको ये भी पता होगा कि जल्दी ही डीजल और पेट्रोल के प्राइसेस में हमें काफ़ी बड़ा गैप अप देखने को मिल सकता है। तो अब दो ही ऑप्शन हमारे पास बचते हैं, या तो ईवी कार पर स्विच करें या फिर हम कोई सीएनजी कार परचेज करें। लेकिन पर कुछ लोगों की नीड प्योर ईवी कार से पूरी नहीं होती है, और साथ ही जो लोग चाहते हैं कि उन्हें स्टॉक कार से ही अच्छी परफॉर्मेंस और साथ ही अच्छा माइलेज मिल सके, तो ये भी पॉसिबल है आपके फुली hybrid सिस्टम के साथ, जो कि आपको न्यू Honda City में देखने को मिलेगा। ये जो hybrid सिस्टम है ये सिर्फ नाम का ही hybrid सिस्टम नहीं है, जैसा कि आपको मारुति की कार्स में देखने को मिलता है। मारुति की कुछ कार्स में कहने के लिए तो hybrid सिस्टम है, लेकिन पर उसके होने से भी कार में कोई इतना बड़ा मेजर डिफरेंस देखने को नहीं मिलता है, क्योंकि ये एक माइल्ड hybrid सिस्टम है जो कि मारुति की मोस्टली सभी hybrid कार्स के अंदर ही आता है। इसका काम सिर्फ इतना होता है, ये आपकी कार के इंजन को ऑन कर देता है बिना किसी फ्यूल कंजप्शन के। पर अगर आप सोच रहे हैं कि इससे आपकी कार चल भी सकती है तो आप गलत हैं। लेकिन पर आप सब लोगों को पता होगा कि Honda को लोग उसकी टेक्नोलॉजी और उसकी लॉन्ग टाइम रिलायबिलिटी के लिए ही परचेस करते हैं। इसीलिए न्यू Honda City में आपको सिर्फ नाम का ही नहीं काम का hybrid सिस्टम देखने को मिलता है, जो कि सच में वर्क भी करता है। जो आपकी न्यू सिटी है वो प्योर इलेक्ट्रिक पावर पे बिना इंजन की पावर को यूज़ किए ही चल सकती है। सिटी में फुली hybrid सिस्टम है जो कि कार को हाई स्पीड में और लो स्पीड दोनों में ही चलने में मदद करता है। न्यू सिटी में आपको दो इलेक्ट्रिक मोटर दी गई हैं, जिसमें एक आपकी वर्क करती है जनरेटर की तरह, और जब कार चलती है वो hybrid बैटरी को चार्ज करने का काम भी करती है, और जो दूसरी मोटर है वो कार के फ्रंट व्हील्स को पावर देती है। न्यू सिटी में dual motor I M M D power train है। जब आपकी कार लो स्पीड में होगी या फिर हैवी ट्रैफिक के अंदर होगी, उस टाइम hybrid मोटर ही आपकी कार को चलाएगी और कार का जो इंजन है वो ऑफ रहेगा। पर जब कार को ज़्यादा पावर की ज़रूरत पड़ेगी या फिर कार को अब हाई स्पीड की ज़रूरत है, तो hybrid सिस्टम बिना किसी फ्यूल कंजप्शन के इंजन को ऑन भी कर देगा। और ये सारा प्रोसीजर इतनी जल्दी होगा कि आपको पता भी नहीं चलेगा कि कब आपकी कार ईवी से इंजन पावर पर स्विच हो गई है। ये सिस्टम सिर्फ माइलेज के लिए ही नहीं, बल्कि जब कार के इंजन को भी ज़्यादा पावर की नीड होती है, तब ईवी मोटर इंजन के साथ मिलकर कार की पावर को और भी ज़्यादा बढ़ा देती है, जिससे हमें काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस भी देखने को मिलती है।
Honda City अपनी सेगमेंट की कार्स में सबसे कम प्राइस में फुली हाइब्रिड सिस्टम ऑफर करेगी। ऐसा ही हाइब्रिड सिस्टम आपको टोयोटा कैमरी के अंदर भी देखने को मिलता है, लेकिन पर उसका प्राइस भी काफ़ी ज़्यादा है। पर अगर साथ ही में कोई न्यू सिटी में सीएनजी भी इंस्टॉल करा लेता है तो ये कार एक माइलेज मशीन जैसी बन जाएगी। तो आई होप कि आप सब लोगों को सारी ही चीज़ें समझ में आ गई होंगी। अगर आ गई हैं तो आप लोग भी एक काम कर सकते हैं, आपको बस नीचे वाले सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करना है और आपका ये काम हो जाएगा। तो यही थी आज की वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में फिर किसी नए टॉपिक के साथ।